हेलो बच्चो कैसे हैं आप सब लोग आज आपकी इंग्लिश की ओनलाइन क्लास है और इंग्लिश में अपन चैप्टर नंबर 4 पढ़ेंगे आज ठीक है कलपना चावला जो हमारी एक बहुत बड़ी स्पेस साइंटिस थी जो स्पेस में गई थी लेगन अनफॉर्चनेटले उनकी माँ पर म्रत्य हो गए और वो वापस लॉट नहीं पाएती तो उनकी कहानिया आजबन पढ़ेंगे तो लेट्स स्टार्ट रीडिंग दे चैप्टर चैप्टर नमबर फोर कलपना चावला एन इंडियन अमेरिकन वोमन इन स्पेस इंडियन अमेरिकन मतलब ये इंडिया को भी बिलॉंग करते थी अमेरिका को भी क्यों क्योंकि इसके मदर्स वा फादर्स मदर या फादर में से कोई एक इंडिया को बिलॉंग करते थे और फ पढ़ेंगे कैसे बारत की पहली महिला स्पेस में गई थी स्पेस पता है ना दर्ती के बाहर जो जगह होती उसको स्पेस अंतरिक्ष कहते हैं इन 1997 एन इंडियन अमेरिकन कलपना चावला वस पार्ट आफ दा इंटरनेशनल क्रियू अबोर्ड दा यूएस स्पेस शटल कॉलंबिया विकमिंग दा फर्स्ट वूमेन बॉर्ण इन इंडिया तो गो इंटो स्पेस मलब वो इंडिया में जन्मी थी लेकिन आगे जाके अमेरिका में सेटल हो गई थी तो इंडियन अमेरिकन कलपना चावला 1997 में पहली वो महिला थी जो की पार्ट थी हिस्सा थी किसका अंतराष्ट्रिय ग्रूप एक मंडली थी जो यूएस स्पेस शटल ये स्पेस का नाम है एक रॉकेट का नाम है जो कोलंबिया से उड़ा था स्पेस में जाने के लिए और वो इसके साथ ही पहली महिला बन गई थी जो की इंडिया में जन्मी थी जो स्पेस में जाने वाली गई थी sadly the second mission in कोलंबिया ended up in tragedy लेकिन आगे जाके दुखत तोर पर ये एक tragedy एक accident के तोर पर ये खतम हुआ ठीक है जब second mission हुआ दुबारा mission हुआ तब वो tragedy में खतम हो गया और वो वापस नहीं लौट पाई ठीक है तो एन इंडियन अमेरिकन वूमेन इन स्पेस कलपना चावला a space shuttle is a spacecraft that is made for repeated space travel unlike a rocket for example between earth and the space एक space shuttle वो होता है एक ऐसा spacecraft है यानि अंतरिक्ष यान है ऐसा जो बार-बार space में जाने के लिए काम में आता है यह rocket से अलग होता है है अमेरिका के नहीं है लेकिन आगे जाके अमेरिका की नागरिक्ता पराप्त कर लेते तो उनको naturalized यूओस सिटीजन का जाता है स्पेस पता है यह आपको क्या होता है य। स्पेस में गालो अंतरिक्ष फ्रन्टियर्स और अग्धानो हुट जो गाले लोग वो ह में scientist वगरा हो गए aboard का मतलब यान में बैठना lift off का मतलब होता है उपर की तरफ उड़ना जब शटल एक मालब नीचे से जब उपर की तरफ उड़ता है अंतरिक्ष में जाने के लिए तो उसको lift off कहते है crew यानि group क्योंकि अंतरिक्ष में जाते तो एक जनल नहीं जाता बहुत जारा group जाता है उसको group क्या बोलते है crew notice the spelling of these words in the lesson airplane program तो यह कुछ अलग words आएंगे इनके बारे में पढ़ेंगे चलिए अब अब बनागे चेप्टर का इससा पढ़ना स्टार्ट करते हैं एक न्यूज रिपोर्ट आई थी वो पढ़ते हैं tragedy in space US space shuttle कोलम्बिया breaks into flame कि एक भैंकर accident हो गया जिसमें space shuttle जो की अंतरिक्ष यान उड़ा था कोलम्बिया से वो आग की लप्टों में चकना चूर हो गया और उसी में कलपना चावला थी थी फिर उनकी म्रत्यू हो गई थी in an unprecedented space tragedy ये अकबार में खबर छपी थी उसको ऐसे कैसे बताया है उन्होंने कि उस टाइम पर क्या वा था in an unprecedented space tragedy US space shuttle कोलम्बिया कैरिंग इंडियन बॉर्ण American astronaut कलपना चावला and six others broke apart in flames as it streaked over Texas towards its landing strip on Saturday कि कलपना चावला और उसके छे साती कोलम्बिया से space shuttle चला था उसके अंदर वो space shuttle आग की लप्टों में मलब जल गया और वो जो उसके अंदर बैटे थे वो लोग भी मारे गए ठीक है और ये मलब जैसे ही वो टेक्सिस एक जगह का नाम है अमेरिका में वहाँ पे लेंड करने वाला था उससे पहले हाथसा हो गया on Saturday 1 February 2003 एक फरवरी 2003 को ये हाथसा हो था killing all seven on board और सारे के सारे जो उसमें बैठे तयान में वो सारे के सारे मारे गए the shuttle lost contact with NASA at about 9 a.m. NASA NASA से जो अमेरिका की space agency है उससे 9 बजे उनका contact तूट के था as it came in for landing जैसे वो landing के लिए आने वाले के उस ताहें पर contact तूट के था it was flying at an altitude of over 2 lakh feet ये लगवग 2 lakh feet उचाई पर था and traveling over 20,000 km पर आर और 20,000 km पर आर की speed से उढ़ रहा था when ground control lost contact with the shuttle or जब जमीन पर बैटे वे जो हमारे NASA की लोग थे उन्होंने contact उनका उससे छूट गया उसके बाद वो कैसे मरे ये ज़्यादा कुछ पता नहीं चला कोलंबिया हैड लिफ्टेड ओफ रॉम 16 जनवरी 2003 अब ये अंतरिक्ष यान 16 जनवरी 2003 को उड़ा था अलब ये आते टाइम उनकी मृत्वी थे तो 16 जनवरी को गए थे और फिर जब एक फरवरी को वापस आ रहे थे तब ये मारे गए थे तो कैनेडा स्पेस सेंटर फ्लोरीडा से उड़ा था इटेड इन और्बिट फॉर 16 डेज एंड सेवन मेंबर क्रू कंड़क्टेड 80 एक्सपेरिमेंट बिफोर इट बिगें इट्स डाउनवर्ड जर्नी तो 16 दिन तक ये अंतरिक्ष में रहे और वहाँ पे उन्होंने लगब असी एक्सपेरिमेंट की अलग-अलग टाकि स्पेस के बारे में जानकरी जुटाई जा सके उसके बाद वह वापस नीचे आने लगे दिस वॉस कोलंबिया 28 स्पेस फ्लाइट और ये कोलंबिया की जो वह स्पेस मैंने का था न बार बार जा सकती तो ये 28 वी अंतरिक्ष मे कैसे ब्लास्ट हो गया फूट गया ठीक है चले अब आगे अपन पढ़ते हैं तो ये रिपोर्ट आई थी उस टाइम पे जब कलपना चावला की इम्रत्ती हो गए थी स्पेस में जाने के बाद अब अपन शुरू से उसकी कहानी पढ़ते हैं ठीक है ये तो हो गया end कलपना चावला ने कभी जीवन में जब वो करनाल में जन्मी थी छोटी बच्ची थी तो कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि वो एक बार फ्रंटिर्स ऑफ स्पेस यानि अंत्रिक्ष की सरदों को पार करके यानि प्रत्वी से बाहर अंत्रिक्ष में जाएंगी वो टैगोर स्कूल से पढ़ी थी तो उसके बाद उसके लिए मनलब यही बहुत बढ़ी बात था कि पेरेंट्स को बड़ी मुश्किल से मना कर वो इंजिनेरिंग कॉलेज में राकिला लिया उसने और लेकिन इतना नहीं सोचा था कि इतनी बड़ी वो साइंटेस्ट बन ज फादर शी वेंट फॉर एंटर्स डिग्री तुथा यॉनाइटेट सेट्स ऑफ अमेरिका सइन्स की इंडिया में बैचलर ऑफ साइन्स बी एस सी की डिग्री लेने के बाद एरोनौटिकल इंजिनेरिंग मतलब गो इंजिनेरिंग जिसमें अंतरेक्ष यानों की पढ़ाई की जाती है अंतरिक्ष की पढ़ाई करते है न उसको Aeronautical Engineering कहते है तो उसमें डिग्री हासिल करने के बाद उसने कहा कि मैं अब Master वाली डिग्री बैदे को Bachelor के बाद Master वाली डिग्री होती है तो उसके लिए United States जाओंगे पढ़ने के लिए America जाओंगी तो उसके पिता ने बहुत मना किया बहुत विरोध किया लेकिन फिर भी उसके बावजूद भी अमेरिका गई और आगे जाके उसने पिएजडी हासिल की कैसे अंतरिक्ष में जाया जाता उससे रिलेटेट जो भी पढ़ाई होती है उसमें तो कलपना चावला पहली ऐसी इंडियन अमेरिकन महीला एस्ट्रोनोट थी एस्ट्रोनोट कौन होता है अंतरिक्ष यात्री जो अंतरिक्ष में जाते हैं जो की ब्लास्ट ओफ फ्रम तर लॉंच्पेड एड़ दा केप ऑफ की जो की ब्लास्ट ओफ का मतलब उड़ी थी अ जो की फ्लोरीडा दाम के जगह पर आए तो वहां से वह पहली उड़ी ती अपने छे सातियों के साथ अंतरिक्ष में जाने के लिए एंड पार्टिस्पेट इन सक्सेस्फुल मिशन इन स्पेस और एक सक्सेस्फुल वह जो उड़ गई थी तो उसके लिए उसमें पार्टि रहती थी वही अमेरिका में रहती थी तो उन्होंने यहां पे खूब खुशियां मनाई उसका उत्सा बढ़ाया और जो भी कैनेडी स्पेस सेंटर का स्टाफ था उनको बहुत बदाईयां दी एस दे वाल्स ता कोलंबिया लिफ्ट आप जैसे उन्होंने कोलंबिया से जैनमी थी बट वस नेचुरलाइज यूएस सेटिजन लेकिन आगे जाके उसने अमेरिका की सिटिजन शेप हासिल कर ली थी क्यों क्योंकि मैरेट टूए फ्लाइट इंस्ट्रक्टर जीन पहरे क्यों एक कारण यह भी था उसके माता पिता तो इंडिया के थे लेकिन आगे और कोई महीला किसी अमेरिका के व्यक्ति से विवा कर लेती है तो वो भी अमेरिका की सदस्य हो जाएंगी तो उसको नैचुरलाइज यूएस सिटिजन का जाता है तो उसने जीन पैरी हैरिसन से विवा कर लिया था इसके बाद वो अमेरिका की सदस्य से बन गई थी besides being an astronaut she was licensed to fly single and multi-engine land airplanes वो एक astronaut तो थी अंतरिक्ष यात्री तो थी अंतरिक्ष में जाने के लिए लेकिन वो एक single या multi-engine वाले plane भी उड़ाने का माददा रखती थी उसके पास license थे यानि कि वो aeroplane भी उड़ा सकती थी single engine seaplanes and gliders और वो समुदर में चलने वाले जहाज और glider glider पर समुदर में चलने वाले कुछ यह तो उनको भी चला सकती थी यह नि बहुत multi-talented थी she was also certified flight instructor flight instructor होता है जिसे space में जो यान जाएगा उसको उड़ाते कैसे तो उसकी जानकरी देने वाले को flight instructor कहते तो वो भी उसने उसका भी certificate उसे मिलावा था after qualifying as a pilot कलपना begin to consider another challenge applying to NASA's space shuttle program जब एक अलग-अलग तरह के यान उड़ाने वाले पाइलेट बन गई थी तो कलपना का मन में अलगला challenge आया कि अब मुझे नासा यानि कि एक agency है नासा क्या है अमेरिका के एक संस्ता है जो space में space से related चीजों क्या अद्धेन करती है तो उसका space shuttle program यानि कि वो अंतरिक्ष में कुछ लोग बेजेंगे तो उसका वो हिस्सा बनना चाहती थी she was first hired as a research scientist at NASA सबसे पहले एक research scientist यानि खोज करने वाले विग्यानिक के तोर पर उसको नियुक्ती वी NASA में नौकरी मिल गई उसको और 1994 she was selected by NASA for training as an astronaut और 1994 में NASA ने उसे astronaut बना दिया मदब training करा दी कि आगे आने वाले टाइम में आपको space में बेज़े जाएगा ठीक है तो बचो पहला पार्ट हमारा यहीं तक था आप आगे आने वाला पार्ट अगले वीडियो में पढ़ेंगे मुझे उमीद है कि कलपना चावला की कहानी आपको हमारी भारत की लेडि जिसको पूरे भारतियों पर गर्व है कि जो अंतरिक्ष में गई हाँ यह बहुत दुख़द है कि वह वापस नहीं लोट पाई लेकिन उसने अपने इतियास में अपना नाम कर दिया था तो आगे आने वाला पार्ट में अपन आगे बची वीकाने प